a bomb of mass 16 kg is at rest explodes into two pieces of 4 kg and 12 kg the velocity of 12 kg mass is 4 meter per second kinetic energy of the other masses तो देखिए आपका इसका momentum कितना हो गया P is equal to हो गया आपका 48 ठीक है आपके इसका 48 momentum हो गया तो दूसरे वाले का भी momentum किता होगा 48 होगा बट इन अपोसिट डेरेक्शन होगा इसर ते conservation of linear momentum क्योंकि ये पहले rest पे था तो हमें पता है काइटिक energy अगर हमें दूसरे वाले के लिखने है तो कानेटिक अगर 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 देखने है तो मुमेंटम का मेंगनिट्यूट तो सेम ही होगा तो इसका स्क्वार्ट इंटू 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 अदर वन इस जिसका मास किता है 12 kg हमें 4 kg का पूछा गया है तो यहां पर 4 kg लिख देंगे तो यह 24 हो गया और यहां पर आप कहा गया तो यह हो जाएगा 288 जूल तो आप्शिन भी सही हो जाता है